Assalam o Alaikum students, आज की इस वीडियो लेक्चर में हम चैप्टर एट के एक्सरसाइज के short questions को डिस्कस करेंगे। Question number eight point two है, why does heat flow from hot body to cold body. Students, heat का हमेशा हमें पता है कि हॉट बॉडी से कोल्ड बॉडी की तरफ फ्लो करती है। ये क्यों फ्लो करती है? इसकी मेन वजह यह है ताकि ये इक्विलिब्रियम अटेन कर सके। स्टूडेंट्स, इस डायग्राम में देखिए, हमने यहाँ पे दो ब्लॉक्स रखे हैं। एक ये बॉक्स जो था ये हॉट बॉडी थी और ये कोल्ड बॉडी थी। जब हम इनको आपस में रखेंगे तो फ़ौरन ही क्या होगा कि हीट जो है वो हॉट बॉडी से कोल्ड बॉडी की तरफ ट्रांसफ़र होना शुरू हो जाएगी और ये तब तक ट्रांसफ़र होगी जब तक इक्विलिब्रियम की पोजीशन में ना आ जाए। ठीक है स्टूडेंट्स, यही मेन वजह है कि इक्विलिब्रियम की पोजीशन को अटेन करने के लिए हीट जो है हॉट बॉडी से कोल्ड बॉडी की तरफ ट्रांसफ़र करती है। Question number eight point three है, define the term heat and temperature. Heat एक एनर्जी है जो एक बॉडी से दूसरी बॉडी की तरफ ट्रांसफ़र होती है और ये तब ट्रांसफ़र होती है जब दोनों बॉडीज़ एक दूसरे के साथ थर्मल कॉन्टैक्ट में हो। स्टूडेंट्स, इसकी मैंने आपको यहाँ पे थोड़े पॉइंट्स बता दिए ताकि आपको क्लियर हो जाए। Heat is not a thing, ये कोई चीज़ नहीं है बल्कि ये एक प्रोसेस है एनर्जी के ट्रांसफ़र होने का। और एनर्जी हमेशा हॉट बॉडी से कोल्ड बॉडी की तरफ ट्रांसफ़र होती है। ऐसी बॉडी जिसकी एनर्जी ज़्यादा है उससे ट्रांसफ़र होगी कोल्ड बॉडी की तरफ जिसकी एनर्जी कम है। टेम्परेचर की डिफाइन देख लें। टेम्परेचर किसी भी बॉडी की हॉटनेस या कोल्डनेस की डिग्री है। इसका यूनिट है kelvin. Next question number eight point four है, what is meant by internal energy of a body. Students, किसी भी बॉडी के अंदर जितनी भी एनर्जी है उस सब एनर्जी को हम लोग उसकी इंटरनल एनर्जी कहते हैं। इसका फार्मूला ये आप लिख सकते हैं, इंटरनल एनर्जी काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी का सम है। इसकी एक और डिफाइन आप ये कर सकते हैं कि एक बॉडी के अंदर जितने भी एटम्स हैं, जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं, उनमें जो एनर्जी है वो इंटरनल एनर्जी है। और स्टूडेंट्स, एक और बात आप याद रखिए कि जब किसी बॉडी के अंदर हीट एंटर होती है, ये हीट उस बॉडी की इंटरनल एनर्जी बन जाती है। यहाँ पे आप देखें कि ये एक ओपन सिस्टम था, इसके अंदर हीट जब एंटर हुई है, जो हीट इसके अंदर एंटर हुई हुई है, ये हीट इस बॉडी की इंटरनल एनर्जी कहलाएगी। Question number eight point five है, how does heating affect the motion of molecules of a gas. Students, जब हम किसी गैस के मॉलिक्यूल्स को हीट करेंगे तो उनके मोशन पे क्या फ़र्क पड़ेगा। यहाँ पे देखें, ये हमने एक बेकर लिया है, इसका टेम्परेचर कम है, इसके अंदर जो गैस मॉलिक्यूल्स हैं उनकी काइनेटिक एनर्जी भी कम है, उनका टेम्परेचर भी कम है। जब हम इसको हीट करेंगे, हमने टेम्परेचर इंक्रीज़ किया तो काइनेटिक एनर्जी मॉलिक्यूल्स की इंक्रीज़ की और गैस का वॉल्यूम इंक्रीज़ हो गया और इनका मोशन भी इंक्रीज़ हो गया। यही बात मैंने यहाँ पे आपको बताई हुई है।
कि जैसे ही हम लोग हीट प्रोवाइड करेंगे मॉलिक्यूल्स ज़्यादा फास्टली मूव करना शुरू हो जाएंगे, उनकी वाइब्रेशन इंक्रीज करेगी, उनका वॉल्यूम इंक्रीज करेगा, उनकी काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज करेगी और उनका मोशन भी इंक्रीज कर जाएगा। सिंपल सी आप ये लॉजिक याद करेंगे, जब हमने हीट प्रोवाइड की तो काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज हुई, उसके इंक्रीज होने से टेम्परेचर इंक्रीज हुआ, टेम्परेचर इंक्रीज होने से जो गैस के मॉलिक्यूल्स थे उनका मोशन इंक्रीज हो गया। Question number eight point six है, what is thermometer, why mercury is preferred as a thermometric substance. Students, thermometer का आपको पता है कि ऐसी डिवाइस जो किसी भी बॉडी का टेम्परेचर मेजर करने के लिए यूज़ होती है उसे हम थर्मोमीटर कहते हैं। दूसरी बात उन्होंने हमसे पूछी है कि हम मरकरी को ही क्यों प्रेफर करते हैं थर्मोमीटर के अंदर। स्टूडेंट्स, आपकी बुक में कुछ पॉइंट्स दिए हुए हैं पेज वन सेवेंटी पे, वो प्रॉपर्टीज़ हमें बताई हुई हैं कि एक थर्मोमीटर के अंदर कौन कौन सी प्रॉपर्टीज़ होनी चाहिए। तो मरकरी इन प्रॉपर्टीज़ के ऊपर पूरा उतरता है, इसलिए हम लोग मरकरी को यूज़ करते हैं थर्मोमीटर के अंदर। मरकरी थर्मोमीटर की प्रॉपर्टीज़ देख लेते हैं। It is easily visible, इसको हम लोग आसानी से देख सकते हैं। It has uniform thermal expansion, जब मरकरी हीट होता है तो ये एक्सपेंड नहीं करता, ये यूनिफॉर्म ही रहता है। It has low freezing point, it has high boiling point, it has small specific heat capacity. ठीक है स्टूडेंट्स, ये वो प्रॉपर्टीज़ हैं जो एक थर्मोमीटर के अंदर होनी चाहिए और ये मरकरी के अंदर तमाम प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं, इसलिए हम लोग हमेशा मरकरी को प्रेफर करते हैं थर्मोमीटर के अंदर। Question number eight point seven है, explain the volumetric thermal expansion. जब हम किसी सॉलिड का टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं तो सॉलिड का वॉल्यूम भी इंक्रीज हो जाता है। ये प्रोसेस जो है ये वॉल्यूमेट्रिक थर्मल एक्सपेंशन कहलाता है। एक्सपेंशन का मतलब है एक्सपेंड होना, कोई चीज़ अपने ओरिजिनल साइज से बढ़ जाए वॉल्यूम के बढ़ने की वजह से। इसका फॉर्मूला है V is equal to V naught into one plus beta delta T। ये जो V है ये वो वॉल्यूम है जो एक्सपेंड होने के बाद ऑब्जेक्ट का हुआ है, और जो V not है ये ओरिजिनल वॉल्यूम है ऑब्जेक्ट का। बीटा जो है ये टेम्परेचर कोफिशिएंट है, जो डेल्टा टी है ये चेंज इन टेम्परेचर है, T minus T not है। स्टूडेंट्स, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और मेरी हेल्प करें थाउजेंड सब्सक्राइबर्स को कंप्लीट करने में। Question number eight point eight है, define specific heat, how would you find the specific heat of a solid. Students, वो हीट जो हमें किसी भी सब्सटेंस के मैस का टेम्परेचर वन केल्विन तक इंक्रीज करने के लिए चाहिए होती है, इस हीट को हम लोग उस सॉलिड की स्पेसिफिक हीट का नाम देते हैं और इसको हम लोग इस फार्मूले के साथ डिटरमाइन कर सकते हैं, C is equal to delta Q over M delta T। C specific heat capacity है, delta Q amount of heat है जो उस बॉडी ने अब्जॉर्ब की है अपना टेम्परेचर वन केल्विन तक इंक्रीज करने के लिए, एम उस बॉडी का मैस है और डेल्टा टी जो है चेंज इन टेम्परेचर है। Question number eight point nine है, लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन क्या चीज़ है।
Students, वो हीट जो एक किलोग्राम सॉलिड की सब्सटेंस को लिक्विड में कन्वर्ट करने के लिए हमें रिक्वायर्ड होती है, इसको हम लोग लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन कहते हैं। स्टूडेंट्स, मैं आपको डायग्राम के ज़रिए क्लियर कर देती हूँ। ये सॉलिड है, इसको लिक्विड में कन्वर्ट करने के लिए हमें जो अमाउंट ऑफ हीट रिक्वायर्ड होगा इसको हम लोग लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन कहते हैं। लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन की सिंबल है एच एफ। इसको हम लोग इस फार्मूले से से फाइंड आउट कर सकते हैं और इसका यूनिट है joule per kilogram. Question number eight point ten है, define latent heat of vaporization. Students, मैं आपको ये भी इसी डायग्राम से बता देती हूँ। पहले हमने पढ़ा था लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन, वो हीट जो सॉलिड को लिक्विड में कन्वर्ट करने के लिए हमें रिक्वायर्ड होती है। अब लिक्विड को गैस में कन्वर्ट करने के लिए जो हमें अमाउंट ऑफ हीट चाहिए होता है, इस हीट को हम लोग लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन का नाम देते हैं। इसको हम लोग एच वी से रिप्रेजेंट करते हैं। इसका फार्मूला है delta Q V over M. इसका यूनिट भी जॉल पर किलोग्राम है। Question number eight point eleven है और लास्ट क्वेश्चन है, what is mean by evaporation, on what factors the evaporation depends, explain how cooling is produced. पहले तो इवेपोरेशन के डिफाइन हमने बतानी है। स्टूडेंट्स, आम से डिफाइन आपको पता है कि वो प्रोसेस जिसमें एक लिक्विड गैस में चेंज होता है किसी भी टेम्परेचर पे, उसको हम लोग इवेपोरेशन कहते हैं। इवेपोरेशन डिफरेंट फैक्टर्स पर डिपेंड करती है, जैसे temperature, surface area, wind, nature of liquid. Students, temperature जो है ये इवेपोरेशन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। जितना ज़्यादा टेम्परेचर होगा उतना ही ज़्यादा इवेपोरेशन होगी। सरफेस एरिया भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है इवेपोरेशन के। स्टूडेंट्स, फ़र्ज़ करें आपने एक पानी एक बड़े बर्तन में रखा हुआ है प्लेट में, और एक आपने ग्लास के अंदर पानी रखा है, तो इसका सरफेस एरिया ज़्यादा होगा तो इससे ज़्यादा जल्दी इवेपोरेशन इवेपोरेट हो जाएंगे मॉलिक्यूल्स। इसका सरफेस एरिया कम होगा तो इससे देर से इवेपोरेशन होगी। तो इवेपोरेशन भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है सरफेस एरिया की। स्टूडेंट्स, जो विंड है, ज़्यादा हवा जब चल रही होती है तब आपने देखा होगा कि हमारे अगर कपड़े लटके हुए हैं खुश्क होने के लिए तो वो ज़्यादा जल्दी ड्राई हो जाएंगे, तो ये भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है इवेपोरेशन के। नेचर ऑफ लिक्विड, स्टूडेंट्स आप इसकी एग्जांपल यहाँ से देखें कि अगर आप अपने एक हाथ पे सिपरेट रखें और दूसरे हाथ पे पानी रखें तो सिपरेट ज़्यादा जल्दी ड्राई हो जाता है। तो रेट ऑफ इवेपोरेशन हर लिक्विड का डिफरेंट होता है। इवेपोरेशन काजेज कूलिंग इफेक्ट, ये किस तरह से इवेपोरेशन कूलिंग इफेक्ट काज करती है? स्टूडेंट्स, इस डायग्राम के ज़रिए आप समझ लें कि इवेपोरेशन कूलिंग इफेक्ट किस तरह से काज करती है। ये हमने एक बीकर में पानी लिया हुआ है और इसके जो मॉलिक्यूल्स हैं ये इवेपोरेट हो रहे हैं।
ये यहाँ से हम देखते हैं सरफेस मॉलिक्यूल अब्जॉर्ब हीट, जो से ऊपर वाले मॉलिक्यूल्स हैं ये नीचे वाले मॉलिक्यूल्स की हीट अब्जॉर्ब करेंगे। Increases kinetic energy of molecules, तो इन मॉलिक्यूल्स की काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी। Overcome force of attraction, force of attraction से ज़्यादा इनकी जो काइनेटिक एनर्जी है वो इंक्रीज कर जाएंगे, तो ये जो ऊपर के मॉलिक्यूल्स हैं ये एस्केप जब करेंगे, इवेपोरेट होंगे, तो पीछे वाले जो मॉलिक्यूल्स हैं, ये वाले जो मॉलिक्यूल्स हैं, इनकी काइनेटिक एनर्जी कम हो जाएगी क्योंकि इनकी हीट लेके ऊपर वाले मॉलिक्यूल्स एस्केप हो गए हैं। इस तरह से जो एवरेज एनर्जी होगी वो कम हो जाएगी और नीचे वाला जो लिक्विड है वो कूल हो जाएगा। इस तरह से हम कह सकते हैं कि इवेपोरेशन कूलिंग इफेक्ट काज करती है। स्टूडेंट्स, अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियोस आपके पास पहुंच सके सबसे पहले। अल्लाह हाफिज़, बहुत जल्द मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।